हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। और आज है थर्ड October, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. Video में होते हैं टोटल एट क्वेश्चन। सबसे पहले news of the day, Facebook the largest creator education program, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ और ये हेल्प करेगा सभी लोगों को जो भी नए एजुकेशन क्रिएटर हैं, ठीक है, तो उनके लिए फेसबुक और इंस्टाग्राम एक प्रोग्राम ला रहा है। अगर आप इंस्टाग्राम में हैं तो ज़रूर जुड़ जाएं इस प्रोग्राम से। फेसबुक और इंस्टाग्राम इस प्रोग्राम में क्रिएटर एजुकेशन प्रोग्राम है, जिसमें जो क्रिएटर्स हैं, जो एजुकेशन क्रिएटर्स होते हैं, न्यू स्टार्टअप होते हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया जा रहा है फेसबुक और इंस्टाग्राम के द्वारा। चलिए देखते हैं, सबसे पहले वीडियो में होता है कल का question, DG Saksham is related to. DG Saksham किससे रिलेटेड है? तो ये प्रोग्राम जो है वो रिलेटेड है रूरल डिजिटल एजुकेशन से। जी हाँ, गांव के यूथ को डिजिटली एजुकेट करना है। देखिए आज मोबाइल सबके पास है, सेमी अर्बन एरिया के जो यूथ हैं उनको एजुकेट करने के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है। करंट अफेयर सीरीज देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, वीडियो को पूरा देखें और पोज करके देखें, समझ के देखें, तभी आपको समझ में आएगा और आपके एग्जाम में क्वेश्चन सही होंगे। Jal Jeevan Mission has completed. Jal Jeevan Mission ने कितने साल कंप्लीट कर लिए हैं? जी हाँ, टू टू इयर्स। क्यों? क्योंकि ये 2019 में स्टार्ट हुआ था, तो टू इयर्स हो रहे हैं और इसीलिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी एक बहुत ही बड़ा प्रोग्राम पार्टिसिपेट किए हैं जल जीवन मिशन से रिलेटेड। इसे क्वेश्चन ये आएगा कि जल जीवन मिशन जो है पाइप्ड वाटर सप्लाई सप्लाई करेगा कब तक? ये क्वेश्चन आएगा, तो ये सप्लाई करेगा 2024 तक। ध्यान देना, 2024 तक ये पाइप्ड वाटर सप्लाई करेगा हर घर में। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। First sport arbitration centre has been unveiled in which city? पहला Sport Arbitration Centre बनाया जा रहा है कौन से शहर में? तो ये बनाया जा रहा है अहमदाबाद में। देखिए गुजरात के अहमदाबाद में किरण रिजिजू गए थे और वहाँ स्टार्ट किए हैं पहला Sport Arbitration Centre. इसका पर्पस ये है स्पोर्ट को प्रमोट करना है। और किरण रिजिजू कौन से मिनिस्टर हैं? बेसिस क्वेश्चंस भी आते हैं एग्जाम में। तो ये जो है ये लॉ मिनिस्टर है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। What is the total outlay Amrut Mission Urban 2.0? Total outlay Amrut Mission Urban 2.0 का क्या है? तो देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया और अमृत 2.0 स्टार्ट किया। तो इस पूरे मिशन का टारगेट है 2.87 लाख करोड़, ठीक है।
स्वच्छ भारत मिशन और अमृत मिशन ये कब स्टार्ट हुआ था? जी हाँ, फर्स्ट October को। देखिए current affairs के जो है ना वो बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्या होता है एग्ज़ाम के टाइम हमें लगता है हम सब कुछ पढ़ के जाएं, तो ऐसा ना करें। एग्ज़ाम के टाइम भी हो आप डेली पढ़ो, Daily current affairs देखो, डेली ही बहुत हेल्प आता है। हाँ, एग्ज़ाम के टाइम में जो आप सोर्स यूज़ कर रहे थे इतने दिनों से वही यूज़ करें। अमृत मिशन जो है Atal mission for rejuvenation and urban transformation mission, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जिसके अंतर्गत अर्बन डेवलपमेंट की जा रही है, अर्बन हाउसिंग, अर्बन प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, इससे रिलेटेड है अमृत मिशन से। क्वेश्चन नंबर फोर पे आएंगे। Yak farming scheme has tie up with, yak farming एक नया स्कीम आया है और ये किस बैंक से जुड़ा हुआ है? तो देखिए ये स्कीम जो है वो नाबार्ड से जुड़ा हुआ है। नाबार्ड यानी national agriculture bank for agricultural development, बहुत इंपॉर्टेंट है ना NABARD, national agriculture bank for rural development, तो उससे ये टाई अप है। Yak farming जो है वो पहला स्टेट जो Yak farming को इंश्योरेंस कर रहा है, यानी इंश्योर कर रहा है। याक को नहीं मार सकते आप, याक को अगर रखना है तो उसकी सेवा करनी होगी, तो उसके लिए पैसे जो खर्च होंगे वो भी मिल रहा है गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये कौन सा स्टेट है जो Yak farming इंश्योर कर रहा है? तो वो है हिमाचल प्रदेश। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फाइव क्वेश्चन पे आते हैं। Bollywood star Ranveer Singh brand ambassador बन गए हैं, तो वो ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के, ठीक है, तो नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं रणवीर सिंह। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाते हैं। My life is full work, family and our future has written by, बहुत इंपॉर्टेंट बुक, जी हाँ ये बुक लिखा गया है इंदिरा नूई के द्वारा। देखिए my life in full work, family and our future, Indra Nooyi ने बताया कि किस तरह से वो अपने लाइफ को बैलेंस की, फैमिली और फिर अपने वर्क के साथ। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आएंगे। First green hydrogen project will be set up in, पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट कहाँ स्टैब्लिश किया गया है? अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो इसका आंसर ज़रूर दें, ये लद्दाख में हो रहा है, ठीक है। First NTPC green hydrogen project will be set up in Ladakh. ध्यान रखें ये जो प्रोजेक्ट है वो लद्दाख में हो रहा है, किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सेटअप किया जा रहा है? तो वो है एनटीपीसी। एनटीपीसी क्या है? एक पीएसयू है, ठीक है। तो वर्ल्ड का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर एट पे आएंगे। Who has launch nation wide clean India programme, जो कि फर्स्ट October से लेकर थर्टी फर्स्ट October तक प्रयागराज उत्तर प्रदेश में चलाया जा रहा है। तो nation wide clean India programme has recently started by Anurag Thakur. ठीक है, तो अनुराग ठाकुर ने प्रयागराज में ये प्रोग्राम स्टार्ट किया है जो कि 1 अक्टूबर से लेके 31 अक्टूबर तक चलेगा। क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं आज का सवाल। Lal Bahadur Shastri was born in, किस राज्य से वो बिलोंग करते हैं लाल बहादुर शास्त्री? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें और Video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें। To the point, most important, easy and simple current affairs के लिए आप मेरे चैनल पे आ सकते हैं। धन्यवाद।